सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएँ। दोस्तों, आज हम एक नई वैकेंसी के साथ आए हुए हैं, जिसका नाम है दोस्तों directorate general of health services, जहां पे 487 वैकेंसीज जो आई है। जॉब लोकेशन दोस्तों लगभग इसका ऑल ओवर इंडिया है। तो यहाँ पे जो है हम इसके रिगार्डिंग बात करेंगे। यहाँ पे ग्रुप बी और ग्रुप सी के लिए जो वैकेंसियाँ रखी है, जहाँ पे दसवीं पास, बारहवीं पास, आईटीआई के, ग्रेजुएट के, बीएससी नर्सिंग, ये सारे कैंडिडेट जो है फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो पूरा वीडियो देखेंगे दोस्तों, आपके सारे डाउट्स जो यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। दोस्तों, वीडियो को फर्दर स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ताकि जो हमारी दिवाली का गिफ्ट है वो हमें मिल सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पे हम नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ के बारे में बात करेंगे और कौन-कौन सी पोस्ट जो वैकेंसी आ रखी है ये सब के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा हुआ क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज़ हैं और काफ़ी ज़्यादा पोस्ट हैं। हर पोस्ट के लिए अलग-अलग क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट है। तो सबसे पहले यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे रिसर्च असिस्टेंट के लिए, जहाँ पे दोस्तों छः वैकेंसी है। यहाँ पे मास्टर्स डिग्री रिक्वायरमेंट है जियोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री में तीस साल जो एज लिमिट रखी गई है। अब अठारह से पच्चीस साल के कैंडिडेट जो है कहाँ कहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। टेक्नीशियन पोस्ट के अप्लाई कर सकते हैं, लेबोरेटरी अटेंडेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे मैट्रिकुलेशन रिक्वायरमेंट है दोस्तों, सिर्फ दसवीं पास जो है कैंडिडेट जो यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। रिसर्च असिस्टेंट के लिए और भी वैकेंसीज हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे तीस साल रखी गई है। अब इसी प्रकार दोस्तों लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए यहाँ पे अठारह से लेकर सत्ताईस साल के कैंडिडेट जो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो है दोस्तों आपको बैचलर्स डिग्री इन साइंस होना ज़रूरी है। यहाँ पे दोस्तों क्वालिफिकेशन जो है थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है, आप कौन सी पोस्ट के लिए फिलअप कर रहे हो, क्योंकि हर एक पोस्ट के लिए दोस्तों अलग-अलग क्वालिफिकेशन रखी गई है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो इस टेक्नीशियन पोस्ट में आप देख सकते हो बारहवीं पास के कैंडिडेट जो है अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों diploma in refrigerator and air conditioning या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा होना ज़रूरी है। तो यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन है दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, आपको ध्यान रखना है कि आप कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं और क्या क्वालिफिकेशन है। यहाँ पे अगर आप नोटिफिकेशन देखोगे तो दसवीं, बारहवीं, डिप्लोमा, बीएससी डिग्री वाले कैंडिडेट जो अप्लाई कर सकते हैं। ढेर सारी जो यहाँ पे वैकेंसीज हैं, जॉब लोकेशन भी यहाँ पे दिया गया है, तो आप देख सकते हैं। जूनियर मेडिकल लेबोरेटरी के लिए देखिए ये सारी पोस्ट है। तो यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, पोस्ट जो है आपको सामने यहाँ पे दिख रही है और यहाँ पे ये देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे 69 जो वैकेंसीज है दोस्तों लेबोरेटरी अटेंडेंट के लिए आई हुई है। तो इसके लिए अलग क्वालिफिकेशन है, इस पोस्ट के लिए, इस पोस्ट के लिए अलग क्वालिफिकेशन है, सबके लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन है। आप डिपेंड करता है कि आप कौन सी पोस्ट के लिए जो है फिलअप कर रहे हैं। तो ये बार बार मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ कि आप कौन सी पोस्ट के लिए फिलअप कर रहे हो, उस पर आप डिपेंड करता है। तो यहाँ पे देखिए आप अपने हिसाब से जो है पोस्ट को सिलेक्ट कर लेंगे।
अब हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे बाकी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए, इम्पोर्टेंट डेट के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे जो फॉर्म है आपका स्टार्ट हो चुका है और इसकी जो लास्ट डेट है 30 नवंबर 2023 रखी गई है। यहाँ पे एग्जामिनेशन डेट भी दे रखा है, फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर 2023 में जो इसका एग्ज़ाम होगा। यहाँ पे देखिए सेकंड जो शेड्यूल रखा है एग्जामिनेशन के लिए, second week of admit card जो है फर्स्ट वीक में आएगा दिसंबर में, सेकेंड वीक में जो है आपका एग्जामिनेशन होगा। इसका जो रिजल्ट है दोस्तों आपका जो है थर्ड वीक ऑफ दिसंबर, मतलब सब कुछ जो यहाँ पे काफ़ी जल्दी हो रहा है। तो आप जो है अपने अकॉर्डिंग फॉर्म को फिलअप कर लीजिएगा। मान लीजिए दोस्तों आप जो है दो तीन पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं तो आप जो है सेपरेट सेपरेट फॉर्म जो है यहाँ पे फिलअप करना है। यहाँ पे जो पेपर होगा दोस्तों उसमें जो है आपका इंग्लिश हिंदी लैंग्वेज में जो है पेपर होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा। फॉर्म को जो है आपको ऑनलाइन फिलअप करना पड़ेगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे जो सैलरी है तो काफ़ी अच्छी दी है, लेवल वन से लेकर लेवल सिक्स तक जो है, लेवल सेवन तक जो है यहाँ पे सैलरी बन रही है। अगर आप इसका नोटिफिकेशन देखोगे तो यहाँ पे सैलरी भी दी गई है, हर एक पोस्ट के लिए अलग अलग है। एज लिमिट मैंने आपको बता दिया है, बाकी जो रिलैक्सेशन होता है दोस्तों वो आपके कैटेगरी के हिसाब से जो है दी जाएगी। फॉर्म की एप्लीकेशन फ़ी की मैं अगर बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी जो है छः सौ रुपये का रखा गया है। बाकी S C S T women's candidate के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है, तो आप जो है फ्री का फॉर्म भी फिलअप कर सकते हैं अगर वुमेंस कैंडिडेट हैं। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो दिल्ली, एन सी आर, चेन्नई, बेंगलोर, मुंबई, लखनऊ, रांची, चंडीगढ़, गुवाहाटी एंड कोलकाता में होने वाला है। एग्जामिनेशन पैटर्न के बारे में थोड़ा सा बात करते हैं, जैसे कि बहुत सारे कैंडिडेट अगर इसके रिगार्डिंग बात कर रहे होंगे तो यहाँ पे देखिए दोस्तों आपका एक घंटे का जो पेपर होगा कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा, साठ क्वेश्चंस रहेंगे। और यहाँ पे जो क्वेश्चंस रहेंगे दोस्तों आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड रहेंगे। और यहाँ पे दिया गया है इसका पूरा प्रोसेस, फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है। फॉर्म को आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, ऑनलाइन का लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, या फिर दोस्तों अगर नहीं दिया गया है, अगर आपको मान लेते हैं कि फॉर्म को फिलअप करने में परेशानी आ रही है तो आपको आने वाले दिनों में जो है इसकी रिगार्डिंग पूरा वीडियो बनाऊंगा, पूरा फॉर्म को step by step fill up करके बताऊंगा, तो वो वीडियो का आप इंतजार कर लीजिए। बाकी दोस्तों ये लिंक है, इस लिंक में जाके आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। बहुत सारी रेस फॉर्म का लिंक जो यहाँ पे दिया गया है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज के बस इतना ही, धन्यवाद। इसके साथ दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे लिंक दिए गए हैं, आप लिंक कोई सा भी क्लिक करके जिस स्टेट के लिए आप फिलअप करना चाहते हैं उस स्टेप, इस स्टेट का आपको सेलेक्ट कर लेना है और फॉर्म को फर्दर फिलअप कर लेना है। तो बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, बाकी ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप हमें कमेंट कीजिए। इसके साथ दोस्तों यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर भी दे रखा है, आप इस हेल्पलाइन नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं और यहाँ पे मेल आईडी दे रखा है, इस मेल आईडी पे भी मैसेज करके पता कर सकते हैं। आज के बस इतना ही, धन्यवाद।